Hello guys, welcome back to my channel. यहाँ पे मैं बना रही हूँ अंडा पराठा, जिसे आप ऑमलेट पराठा भी बोल सकते हैं या अंडा रोटी, Baida Roti जो कि मार्केट में रेडीमेड मिलता है। सबसे पहले मैंने कढ़ाई में ले लिया है ऑयल, इसमें मैं डाल रही हूँ ज़ीरा एंड राई, और जैसे ये फूटने लगेगा फिर मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ की अनियन स्लाइस्ड कर ली थी, इसे भी ऑयल में डाल के मुझे सॉर्ट करना है। फिर मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का टमाटर ली हूँ, टमाटर भी प्याज में डाल दूँगी और ये इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फिर थोड़े से स्पाइसेस ऐड करना है, जैसे कि red chilli powder half teaspoon डाला है मैंने, क्योंकि मैंने हरी मिर्ची नहीं यूज़ की हूँ इसलिए red chilli powder half teaspoon, half teaspoon धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर एंड सॉल्ट डालना है स्वाद के अनुसार, क्योंकि इसमें हम लोगों को एग भी ऐड करना है, अंडे भी डालना है। अब इन मसालों को पूरा सॉफ्ट होए तक, यानी कि जब तक ये गल जाते हैं पूरा गले तक के, इसे मैं स्लो आंच पे अच्छे से कुक करूँगी। देख सकते हैं आप, मैंने 10 से 15 मिनट के लिए इसे कुक किया है और अच्छे से भून ली थी मैंने मसाले को, ताकि ज़रा भी कच्ची स्मेल ना रहे। इसके बाद मैंने एक यहाँ पे अलग से बोल में इसे खाली कर लिया है। अलग से बोल में खाली करने के बाद मैं इसमें कोतमीर कट करके डालूंगी और मैंने चार एग्स ऐसे ही क्रैक करके इसमें डाल दिए हैं, यानी कि चार अंडे फोड़ के डालना है इसके अंदर, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, फेंट लेना है अंडे को पूरे। यहाँ पे अंडे पराठे का जो ग्रेवी है वो बनके रेडी है। अब मैंने यहाँ पे साइड में चार से पाँच पराठे भी बेल के रखे हुए हैं। गेहूं के आटे के मैंने बेली है, आप चाहे तो मैदे आटे का भी बना सकते हैं, but for the healthy dose इसीलिए मैंने गेहूं के आटे के पराठे लिए हैं। चार से पाँच यहाँ पे मैंने बेल के रखे हैं। अब इसको मैं तवे पे डालूँगी। पराठा एक साइड से हमें हल्का सा पार सेकना है, इसे पूरा नहीं, मतलब कुक नहीं करना है पराठे को। हल्का सा ये जैसे ही इसमें बबल्स आएंगे, मैंने टर्न कर ली थी। टर्न करने के बाद एक लेडल से पूरा एक लेडल फुल भर के मैंने अंडे का मिश्रण इसमें डाल दी हूँ। अब इसे पॉकेट के शेप में मैं इसे फ़ोल्ड कर रही हूँ। ईजीली फ़ोल्ड हो जाता है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है कि नहीं होगा, बहुत आराम से फ़ोल्ड हो गया था। बस टर्न करके आगे पीछे उलट पुलट करते हुए आप घी लगाए या बटर लगा के इसे से कि बटर का टेस्ट और भी अच्छा आता है। मैंने एक में बटर लगाया है, कहीं में घी लगाया है। वैसे मैंने चार से पाँच पराठे यहाँ पर रेडी कर लिए थे और ये बहुत टेस्टी होता है गाइस। इवन जो बाहर मार्केट में मिलता है उसे काफ़ी डिलीशियस, काफ़ी टेस्टी होता है इसका टेस्ट। तो आप लोग प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आप लोगों को मेरे अंडे पराठे की यानी कि Baida Roti की रेसिपी कैसी लगी। और मैं आप लोगों के कमेंट का ज़रूर वेट करूंगी और मैं हर एक कमेंट पे रिप्लाई भी करती हूं। तो प्लीज़ मेरे जितने भी सब्सक्राइबर है या जो मेरे चैनल पे न्यू है तो वो मुझे कमेंट ज़रूर करें। तो इससे जो है मोटिवेशन मिलता है कि हमारी कुकिंग किस तरीके से आप लोगों को अच्छी आए, अच्छी लगी या नहीं, पसंद आई कि नहीं आई, हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए। और बस साथ ही साथ में मैंने यहाँ पे चार से पाँच पराठे को अच्छे से कुक कर लिया है, देख सकते हैं आप। अंडा अच्छे से इसे प्रेस करते हुए वो कुक करना है ताकि अंडे भी अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे बढ़िया सी मेरे अंडे पराठे रेडी है। गाइस अगर आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब।